नमस्कार। खंड शिक्षा अधिकारी और सुपर टेट बैच के लिए मैथ्स की जो स्टार्ट की गई श्रृंखला है अभ्यास प्रश्नों की, उसमें मैं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल target with alok पे स्वागत अभिनंदन करता हूं। हम सभी मैथ्स की एक महत्वपूर्ण श्रृंखला को फोकस कर रहे हैं जो कि पूरी तरह से आधारित है सुपर टेट एग्जामिनेशन जो आपकी आगामी परीक्षा है जो होने वाली है, तथा बाईस मार्च को जो प्रस्तावित परीक्षा है आपकी खंड शिक्षा अधिकारी के लिए, दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह हम लोग लगातार क्लासेस के माध्यम से एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं। मैं प्रयास कर रहा हूं कि मैं ऐसे ऐसे प्रश्नों को टच करने की जो प्रश्न आपके संबंधित परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो ना कि बहुत ही हाई होते हैं ना बहुत ही लो होते हैं, वही होते हैं जो परीक्षा में जनरली पूछे जाते हैं। मैं ऐसे ही प्रश्नों को फोकस करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ और आप सबके सहयोग का आकांक्षी हूँ कि आप सब लोग पूरी तरह से इस श्रृंखला को सहयोग में रखेंगे, जिससे कि हम आगे भी कुछ चीजें प्लान कर सकें आपके लिए संस्थान के माध्यम से। alok sir के नेतृत्व में हम इन सब चीजों को यहाँ पर प्लान करके बेहतर कर सके, जिससे कि आप हमारे थ्रू, सिस्टम के थ्रू, संस्थान के थ्रू कुछ बेहतर यूज कर पाएं अगर आप हमसे संस्थान से किसी भी तरह से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं। प्रश्नों की श्रृंखला में भी आज भी उसी प्रकार के दस प्रश्नों का चयन किया गया है। ऐसे दस प्रश्न जो कि आपकी आंकिक आंकिक क्षमता पर ही आधारित हैं, ऐसे प्रश्न जो कि जनरली एग्जाम में देखे गए हैं, और उन्हीं प्रश्नों की इस सीक्वेंस, इस सीरीज में हम लोग यहाँ पर उनसे संबंधित सारे कॉन्सेप्ट को, उनसे संबंधित सभी ट्रिक्स को अच्छी तरह से पढ़ेंगे। दस प्रश्न भले ही पढ़ेंगे लेकिन दस और करने की यहाँ पर हमारे अंदर ऊर्जा आएगी। दस और हम इसी की तरह कर सकते हैं, या हम आपको श्योरिटी दे रहे हैं अगर आप पूरी श्रृंखला को अच्छी तरह से देखते हैं तो। तो लगातार बने रहिए इस श्रृंखला में और अच्छा अपना सहयोग प्रदान करिए। हम शुरू करते हैं दस प्रश्नों की वह श्रृंखला जो आज फिर से आपकी अभ्यास प्रश्न टू के नाम से ली गई है। यहाँ पर आप देखेंगे यह न्यूमेरिकल एबिलिटी आंकिक क्षमता पर ही आधारित है, जो कि सुपर टेट का पाठ्यक्रम है। सुपर टेट में आप देखेंगे तो पहला टॉपिक आपका आंकिक क्षमता ही है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है। और न्यूमेरिकल एबिलिटी एक ऐसा मैथ्स का पार्ट माना जाता है जिससे हम सब अछूते नहीं, हम सबको इस बात की जानकारी है कि आंकिक क्षमता आने का मतलब ही पूरी मैथमेटिक्स का नॉलेज होना, मतलब हर प्रकार के कैलकुलेशन की हमारे अंदर क्षमता हो, चाहे वो कैलकुलेशन हमारा किसी भी प्रकार के ऑपरेटर का प्रयोग करता हो, किसी भी प्रकार के नंबर्स का प्रयोग करता हो। उसी कड़ी में आज हम दूसरी श्रृंखला यहाँ पर लेकर आए हैं। एक श्रृंखला हम लोग पिछली क्लास में कवर कर चुके हैं। इससे पहले भी मैंने कुछ प्रश्नों का संग्रह लिया था। एक एक टॉपिक के संबंधित प्रश्नों को लेकर के हम लोग प्रश्न संख्या एक से शुरू करेंगे। प्रश्न संख्या एक में देखिए बहुत ही स्तरीय प्रश्न रखा गया है। अधिकतर लोग इस तरह के प्रश्नों में कंफ्यूजन के शिकार होते हैं। मैं आपको प्रयास करूंगा कि यह प्रश्न बहुत अच्छी तरह से आप सीख पाएं, समझ पाएं और ऐसे प्रश्नों पर कभी भी अपना कमांड या कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर सकें। प्रश्न में देखिए क्या दिया गया है आपको, यहाँ पर मल्टीपल रूट्स दिए गए हैं अनंत तक, और एक ही प्रकार की संख्या का प्रयोग किया गया है। Root two, root two, root two, root two plus लगाया गया है और लिख करके दिखाया गया है। जब ऐसे प्रश्नों को हम देखते हैं, और आप सब लोग कमेंट के माध्यम से इस तरह के प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं जब हम सीरीज में चल रहे हैं, तो मैं पूरी तरह से कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करूंगा, इसका साथ ट्रिक्स बताऊंगा, ओरल आंसर करने का तरीका आपको बताऊंगा। इस प्रकार के प्रश्नों का जो प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होता है, जैसे भी हम आप देख पा रहे हैं कि रूट टू, हम ऐसे रूट एक बड़ा सा बना है, टू प्लस फिर से रूट टू, फिर से रूट टू, इस तरह से हमारे सामने यहाँ पर अनगिनत रूट यहाँ पर रखे गए हैं, वो भी अनंत तक, इन्फिनाइट तक। और अगर इस प्रकार का मान हमको दिया गया है तो हम इस तरह के नंबर्स के लिए देखिए किस तरह से हम प्रॉपर कैलकुलेशन कैसे कर पाते हैं। सबसे पहले उसको सीखिए, इसके बाद इसके ट्रिक्स की बात करते हैं।
अगर हम कभी इस तरह की बात जो हमारे पास यहाँ पर root two root two root two infinite तक गया, अगर इसको हमने x मान लिया, सपोज करिए अगर मैंने इसको x मान लिया और दोनों पक्षों का मैंने वर्ग कर दिया, जैसे कभी आपको पता है कि रूट के अंदर अगर टू लिखा है या कोई भी रूट के अंदर संख्या है, आपने जैसे इसका वर्ग किया तो आपको पता है रूट हट जाता है। मैं भी देख रहा हूं यहाँ पर अनंत रूट रखे गए हैं, मैं अगर दोनों पक्षों में वर्ग करूंगा तो x का स्क्वायर होगा, साथ साथ यहाँ पर एक दो बाहर निकल आएगा, एक दो आपका बाहर निकलेगा क्योंकि बाहर का एक रूट स्क्वायर की वजह से निकल जाएगा, तो हम यहाँ पर दो निकाल देंगे, लेकिन प्लस हमारे सामने फिर वही स्थिति टू प्लस फिर से रूट टू प्लस फिर से रूट टू, इसी तरह से हमारा बनता रहेगा, वो भी अनंत तक, अनंत तक हमारे सामने स्थिति बनती चली जाएगी। मतलब केवल एक दो अनंत से निकाल दिया, बाकी सब वही पैटर्न सेम टू सेम आपके सामने फिर नजर आएगा। और आपको पता है कि यह संख्या का यह समूह अनंत तक गया है, और अनंत तक में से अगर किसी एक सिंगल टर्म को आप बाहर निकाल दे तो उसके नेचर पर, उसके प्रभाव पर कोई प्रभाव बहुत इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। कहने का अर्थ होता है फिर भी यह x ही रहेगा क्योंकि इसका पूरा मान x के रूप में माना गया है। तो मैं इसको टू प्लस एक्स कर सकता हूँ, बराबर आपके सामने एक्स स्क्वायर हो गया। एक द्विघात समीकरण बन गया। मैं लिख सकता हूँ x square plus x plus x square x। अगर मैं इस द्विघात समीकरण को एक सीक्वेंस प्रदान करूँ तो सीक्वेंस की मदद से हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि x square minus x minus two बराबर जीरो। आप इस द्विघात समीकरण को देख सकते हैं। जो द्विघात समीकरण हल किए हैं इस प्रकार के प्रश्नों पर अपना कमांड जानते हैं कि दो का हम ऐसा गुणनखंड बनाए जो कि जोड़ या घट करके माइनस एक हो जाए। तो मैं लिख दूं यहाँ पर x square minus two x plus x minus two बराबर जीरो। एक्स कॉमन अगर मैं कर दूं दो दो के इस फैक्टर में तो एक्स माइनस टू हो गया, प्लस वन कॉमन कर दूं तो एक्स माइनस टू बराबर जीरो हो गया। अब मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर एक्स माइनस टू है और यहाँ पर x plus one है बराबर जीरो है। अब आप x के दो मान नजर आ रहे हैं आपके सामने, एक तो आपका प्लस टू होगा, दूसरा आपका आपके पास माइनस वन होगा, क्योंकि एक बार मैं x minus two बराबर जीरो रखूंगा और एक बार x plus one zero रखूंगा तो एक जगह पे मुझे x is equal to two मिलेगा, दूसरी जगह x is equal to. आज निगेटिव नंबर रूट के अंदर अलाउड नहीं होता है। कभी रूट के अंदर अगर नेगेटिव नेचर का कोई नंबर आता है तो उसको आप आ, मतलब अपरिभाषित कह देते हैं, पूरी तरह से डिफाइंड नंबर नहीं, इसलिए माइनस वन पूरी तरह से इग्नोरेबल है, इसको छोड़ दीजिए। तो x का मान मतलब इस पूरे कैलकुलेशन का मान आपके सामने कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। दो इस प्रश्न का उत्तर होगा, सही आंसर आपके सामने। लेकिन यह लॉन्ग प्रोसेस है, लंबा कैलकुलेशन है, मुझे पूरा प्रोसेस आपको कॉन्सेप्ट के माध्यम से बताना था, इसलिए मैंने इसको पूरा बताने की कोशिश करी। जो लोग यहाँ पर इसका डेरिवेशन देखना चाहते थे वो ऐसे चल, चल करके देख सकते हैं। इस प्रश्न को हल करने का एक मैं दूसरा मेथड बता रहा हूँ, आप उसको समझिए, उसके थ्रू आप एक क्षण में आंसर दे सकते हैं। मैं आपको एक सेकंड में इस प्रश्न का उत्तर आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान दीजिए कैसे किया जाएगा। जो इस प्रकार की कभी भी श्रृंखला आपको दी जाए, दो चीजें ध्यान देना होगा। एक तो संख्या को ध्यान देना होगा कि संख्या क्या है, दूसरा ऑपरेटर को ध्यान देना होगा कि ऑपरेटर क्या लिखा है। संख्या हम देख रहे हैं दो लिखी है और ऑपरेटर प्लस लिखा है, क्योंकि यहाँ पर संख्या दो के अलावा कुछ हो सकती थी, ऑपरेटर प्लस के अलावा माइनस हो सकता था, आपको पता है।
जब भी संख्या जो दी जाए उस संख्या के ऐसे दो गुणनखंड कोशिश करिए, ऐसे दो गुणनखंडों को देखिए जो क्रमागत हो, मतलब एक के तुरंत बाद दूसरा आए। जैसे दो का ऐसा कोई गुणनखंड करें जिसमें जो संख्याएं हैं सीक्वेंस में आए, जैसे एक गुणे दो, आपको पता है कि दो को मैं लिख सकता हूं एक गुणे दो, दोनों का डिफरेंस देखिए एक का है। ऐसे छह की इसकी जगह अगर छह होता तो मैं इसको दो गुणे तीन लिखता, तब भी देखिए डिफरेंस दो एक का होता। अगर मान लीजिए इसी प्रकार से यहाँ पर बारह होता, बारह को मैं दो तीन गुणे चार लिखता। इसी तरह से अगर यहाँ पर बयालीस होता, बयालीस को मैं छह गुणे सात लिखता। इसी तरह से अगर छप्पन होता, सात गुणे आठ लिखता। मतलब अगर इस प्रकार की संख्याएं यहाँ पर दी जाएं जिनका एक सीक्वेंशियल गुणनखंड प्राप्त हो, गुणनखंड प्राप्त हो जिनका डिफरेंस एक का बना रहे, आप देख रहे हैं यहाँ पर भी एक का बना है, यहाँ पर भी एक का बना है। ऐसी अगर परिस्थिति जनरेट होती है किसी भी प्रकार के समूह में और ऑपरेटर अगर प्लस होता है तो ऑपरेटर प्लस के लिए उस बड़ी संख्या का चुनाव कर लेते हैं, तो इसमें उत्तर आपका दो हो जाएगा। तो यहाँ पर यह जो सी ऑप्शन है, this will be answer, यही इस प्रश्न का सही उत्तर माना जाएगा। तो आपके इस प्रश्न का उत्तर दो होगा। आपने क्या किया, मैंने कहा जो संख्या दी गई तो संख्या को देखा जाएगा, ऑपरेटर को देखा जाएगा। ऑपरेटर अगर पॉजिटिव है तो और नेगेटिव है तो दो अलग तरह से रिएक्ट करना पड़ेगा। इसके पहले संख्या के लिए दो ऐसे गुणनखंडों का चुनाव करना पड़ेगा जिनका गुणनफल जिनका गुणनफल तो वह संख्या ही हो लेकिन उनके बीच का डिफरेंस केवल एक का रहे, मतलब वह संख्याएं आपके क्रमागत हों। तो आपने देखा कि यहाँ पर एक गुणे दो करने से यहाँ पर डिफरेंस एक का नजर आया। ऐसे छह गुणे छह का होता तो दो गुणे तीन करते, बारह का होता तो तीन गुणे चार करते, छप्पन का होता तो सात गुणे आठ करते, डिफरेंस एक का है तो प्लस की वजह से बड़ी संख्या का चुनाव कर लेंगे, यह इस प्रश्न का उत्तर होगा। मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि अगर यहाँ पर बीच बीच में माइनस होता, जो प्लस लिखा है वो सबके सब माइनस होते, माइनस के लिए आप छोटी संख्या का चुनाव करते, जो गुणनखंड में पहले होता उसका चुनाव करते तो उस समय उत्तर एक हो जाता, इसके लिए दो हो जाता, इसके लिए तीन हो जाता, इसके लिए छह हो जाता। तो आप अपने नोटिस नोट्स में जो आप लिख रहे हैं, बना रहे हैं, उसमें इस बात को लिख सकते हैं कि पॉजिटिव के लिए बड़ी संख्या और नेगेटिव के लिए छोटी संख्या का हम लोग सिलेक्शन करते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह से ग्रैस्प कर पाए होंगे। इस तरह के प्रश्न को एग्जाम में आप देखेंगे तो जरूर सॉल्व कर लेंगे। पहला प्रश्न आपका कंप्लीट होता है, दूसरे प्रश्न पर हम बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न भी इसी प्रकार के ही क्वेश्चंस पर आधारित है, बस थोड़ा सा उसमें जैसे कैलकुलेशन में ऑपरेटर का चेंज है, ऑपरेटर का चेंज है, आप देख पा रहे हैं root eight root eight root eight आपके इन्फिनाइट टाइम तक दिया गया है। आप इसको भी अगर चाहें तो डेरिवेशंस पैटर्न पर जाकर कर सकते हैं, जैसे पिछला प्रश्न हमने किया, मैं आपको करके भी दिखाने की भी कोशिश करूंगा, जिससे आप इस तरह के प्रश्नों पर भी कमांड करें। ऐसी दशा में भी जब आपके पास यहाँ पर आठ का मल्टीपल प्रयोग कराया गया है इन्फिनाइट तक, इन्फिनाइट तक प्रयोग कराया गया है, इसको भी हम लोग यहाँ पर x मान सकते हैं। ऐसे इसमें भी इसको x मान सकते हैं। यहाँ भी अगर मैं दोनों पक्षों का वर्ग करूंगा तो x square हो जाएगा और आठ रूट आठ एक्स हो जाएगा। अब आप कहोगे x क्यों होगा, क्योंकि हम जैसे एक आठ बाहर निकालेंगे फिर से रूट के अंदर, मतलब वही आठ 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 इन्फिनाइट तक बढ़ेगा, जिसका मान हम x मान चुके हैं, तो उसको हम आठ एक्स लिख सकते हैं। मैं इसको लिख सकता हूँ x square minus eight x बराबर जीरो। मैं यहाँ से x अगर कॉमन कर लूँ तो x minus eight बराबर जीरो हो जाएगा और x बराबर एक मान जीरो होगा, दूसरा x minus eight बराबर अगर जीरो लिखा x का मान एक आठ होगा। तो x का मान एक आठ हो रहा है, तो अब इस प्रश्न का उत्तर हमारे सामने आठ नजर आया। लेकिन इस तरह से डेरिवेशन करने की आवश्यकता नहीं है। जब भी ऐसा कोई गुणनफल का मल्टीपल अप्रोच आपको मिले इन्फिनाइट तक, ऐसी हर दशा में आप जो संख्या दी गई वही उत्तर मान लिया करिए। उत्तर में कोई चेंज कभी भी नहीं आएगा, एज it is वह संख्या आपकी उत्तर हो जाएगी। आठ लिखा है, पांच लिखा होता, सात लिखा होता, जो कुछ भी होता वही एज it is उत्तर हो जाता। तो आप लोग ऐसे प्रश्न को अगर कभी भी देखिए तो कोई कैलकुलेशन मत करिए, इस तरह सब करने की कोई आवश्यकता नहीं, सिंपल सी बात है, आप तुरंत उसी संख्या को उत्तर बना दीजिए, आठ इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि ऐसे मल्टीपल बार के या मल्टीपल आप जो है रूट के जो प्रश्न देखेंगे अनंत तक में, ऐसे प्रश्नों पर आप अपना कमांड दिखा सकेंगे। परीक्षा में दोनों आए हुए प्रश्न है, मेरा उद्देश्य था कि उन्हीं प्रश्नों को टच करना जो आपकी परीक्षा में जनरली पूछे जाते हैं, क्योंकि परीक्षा आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे वह खंड शिक्षा अधिकारी की हो, चाहे सुपर टेट की हो। संस्थान इन सब चीज़ों के लिए आपके साथ हमेशा बना रहने बने रहने का प्रयास करता है और हम सब अपने एक एक हर एक बैचेस में हम लोग बेहतर करने की कोशिश करते हैं। आप सब लोग इसके साथ ही बताने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। फिर भी हमारा जैसे होता क्या है कि अभी हम सबके पास इतने सारे मैसेजेस आते हैं मैसेंजर पर और तमाम सारे रिसोर्सेज पर, जहां पर लोग हमसे पूछते हैं बैचेस के बारे में, कौन सी बैचेस चल रही है सर, हमको इस बैच में एनरोल्ड होना है। इसी श्रृंखला में संस्थान की जो गतिविधियां हैं आप सब जानते हैं, यहाँ पर जो बैचेस रन कर रहे हैं आपके, चाहे वो पी सी एस का बैच कर रहा हो, चाहे आई ए एस का कर रहा हो, चाहे खंड शिक्षा अधिकारी का, या कुछ वनडे एग्जामिनेशन के बैचेस जैसे यू पी एस आई का, एन टी पी सी का। साथ साथ अगर हम लोग टेट और सुपर टेट की बात करें तो टेट के बैचेस हम फिनिश करने के बाद रिजल्ट को भी देख चुके हैं। सुपर टेट का बैच अनाउंस्ड है। खंड शिक्षा अधिकारी के लिए परीक्षा आपको बाईस की है और खंड शिक्षा अधिकारी वाले जो देख रहे हैं उस बात से सहमत कर सकते हैं। कोर्स अच्छी तरह से चलाया जा रहा है, आपकी चीजें आपको कवर की जा रही है। सुपर टेट की बैच का अनाउंसमेंट संस्थान की तरफ से किया गया है और उसमें कक्षाएं भी सुचारू रूप से चल रही हैं। सभी विषय विशेषज्ञ अपनी अपनी उपयोगिता को सिद्ध कर रहे हैं और आप सब लोग उसके साक्षी हैं, सब चीजों को देख रहे हैं। अगर हमारे संस्थान के, क्योंकि अभी फॉर्म नहीं है, अभी फॉर्म आप नहीं फिलअप किए हैं, इसलिए अभी आपके पास समय है आप संस्थान से जुड़ने का, संस्थान में अपने एनरोलमेंट को दिखाने का, जिससे कि आप अपनी जो है अपनी तैयारी को और सशक्त बना सकते हैं हमारे माध्यम से। इसके प्रक्रिया में संस्थान की तरफ से सूचनाएं दी जाती है, हम लोग के वीडियो के नीचे भी कुछ पट्टियां चलाई जाती है जिसमें नंबर्स दिए रहते हैं काउंसलर्स के, आप उनसे डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। लेकिन हमारा भी एक फर्ज बनता है कि हम आपको गुमराह ना करें, चीज़ों को आपके सामने स्पष्ट करते रहें। तो इसी श्रृंखला में सुपर टेट दो हज़ार बीस के लिए एक बैच का अनाउंसमेंट है, जिसमें हम लोग के पास एक नंबर हम लोगों की तरफ से दिया जाता है। आप सभी को एक व्हाट्सएप नंबर होता है, ये व्हाट्सएप नंबर होता है, आप अपने कॉन्टैक्ट में व्हाट्सएप में या अपने कॉन्टैक्ट में इस नंबर को सेव करिए। नंबर है nine one two five four two three nine three six, nine one two five four two three nine three six या व्हाट्सएप नंबर है, अपने कॉन्टैक्ट में आप सेव करिए। सेव करके हमें एंट्री फॉर सुपर टेट या सुपर टेट एंट्री लिख करके मैसेज करें, तुरंत हमारे संस्थान की तरफ से काउंसलर्स आपको संपर्क करेंगे।
आपको थोड़ा समय जरूर देना होगा क्योंकि पेशेंस रखना आवश्यक है, क्योंकि संस्थान में इतने सारे मैसेज आते हैं, उनका रिप्लाई करना थोड़ा सा समय लेता है, तो इसलिए आप पेशेंस ना गवाइएगा। आपको कुछ समय के बाद सूचना जरूर मिलेगी, सूचना मिलेगी, आपको प्रोसीजर बताया जाएगा कि हम कैसे एक दूसरे से कनेक्ट हो सकते हैं। यह एक सामान्य सी प्रक्रिया और हमारी एक नैतिक जिम्मेदारी है संस्थान का एक सक्रिय सदस्य होने के नाते, जिससे कि हम आपको इस बात की सूचना देते रहें कि आप संस्थान से जुड़ने का यही एक ऑथेंटिक नंबर है। और बहुत तरह के नंबर मार्केट में दिए जाते हैं, बहुत सारे लोग हम लोगों से आ, साथ जुड़ करके ही बहुत सारे अनऑथराइज्ड वे में भी बैचेस को प्लान करते हैं। तो मुझे लगता है कि आप सबको संस्थान की ही चीज़ों को फोकस करना चाहिए। यह नंबर आप लेकर कंटिन्यू कर सकते हैं। श्रृंखला में आगे बढ़ने के लिए हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तीसरे प्रश्न की, क्योंकि दो प्रश्नों को हमने कवर किया और एक पैटर्न के दो प्रश्न किए हैं। अभी इसी तरह के रूट में बहुत सारे ऐसे प्रश्न भी होते हैं जो परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। आप इस तरह के प्रश्नों पर भी अपना रिस्पॉन्स दिखा सकते हैं। रूट क्यूब का कॉन्सेप्ट आप सब जानते हैं, वर्गमूल घनमूल के बारे में प्रक्रियाएं आप जानते हैं, यहाँ पर साफ साफ दिखा है। सबसे पहली चीज क्यूब रूट ऑफ सिक्सटी फोर, आपको पता है कि घनमूल अगर हम चौसठ का निकालेंगे तो चार का घन जो होता है चौसठ होता है, इसलिए इसका घनमूल चार होगा और फिर उसके बाद इसमें रूट एक्टिव हो जाएगा और चार का जैसे रूट करेंगे तो इसका मान दो हो जाएगा, इसका मान दो हो जाएगा। आप इसको कुछ ऐसे भी कह सकते थे, चौसठ की पावर मैं एक बटा तीन लगाता गुणे मैं इसकी पावर एक बटा दो लगाता, ऐसे भी सोच सकते थे आप, इस तरह से चल सकते थे। दो की पावर यह आपको पता है छह हो जाता और ऑलरेडी यहाँ पर एक बटा छह है, छह छह से कट करके यह मान दो हो जाता। यह मान आपका दो है, सामान्य सा सोच सकते हैं क्योंकि नंबर इतने आसान है। नंबर इतना आसान है कि चौसठ का घन जो होता है, चौसठ घन घनमूल चार होता है, चार का वर्गमूल दो होता है, तो इसका मान दो हो गया। इसी कड़ी में जब यहाँ पर चौसठ का वर्गमूल किया जाएगा तो पहले आठ होगा और आठ का घनमूल अगर हम करेंगे तो दो होगा, तो दो से दो को घटाया जाएगा तो शून्य उत्तर प्राप्त होगा। इस प्रश्न का आंसर हमारे सामने शून्य आएगा, जो कि पहले ऑप्शन में आपको नजर आ रहा है। यहाँ पर भी वही चीज करते हैं हम, चौसठ की पावर एक बटा दो गुणे एक बटा तीन, सेम स्थिति दो ही आता, दो दो से घटता तो शून्य आ जाता। तीसरे प्रश्न का उत्तर आपके सामने शून्य है। आप सब प्रश्न लिख लीजिएगा, इसका प्रोसीजर समझ लीजिएगा, करने का तरीका आपके सामने प्रेजेंटेड है, कोई खास ट्रिक नहीं लग रही है, बस आपके ऑब्जर्वेशंस, आपकी कैलकुलेशंस पावर पर सब कुछ फोकस कर रहा है। कैलकुलेशन पावर आपकी अच्छी है, आप इस प्रश्न का उत्तर आराम से दे सकते हैं। तीसरा प्रश्न कंप्लीट हुआ। चौथे प्रश्न पर हम फिर आते हैं। ये देखिए बड़ा अच्छा पैटर्न है, मैं इसको बताने की आपको कोशिश करता हूँ, इससे स्पष्ट कर पाए, आप समझ पाए। वर्गमूल पे ही आधारित, क्योंकि रूट को ही प्रश्न हम यहाँ पर ज्यादा फोकस किए हैं, तो रूट पे अभी आधारित अभी चारों प्रश्न आपके लगभग रूट के नजर आए अलग अलग पैटर्न से। अब आपको देखिए जैसे यहाँ पर ओरल दिख रहा है, जैसे मैं कुछ बातें आपको स्पष्ट कर दूं, मैंने आपको वैसे वर्ग का एक वीडियो बनाया भी है, आप अगर देखेंगे तो जैसे मान लीजिए मुझे रूट नाइन करना है, मेरी बात को समझिएगा, तो आपको पता है तीन आएगा, रूट नाइन करना है तो तीन आएगा। अब इस नौ के सामने अगर हम दो की पेयर में शून्य बढ़ाते जाएंगे, जैसे दो शून्य बढ़ाएंगे तो एक शून्य तीन के आगे आएगा, चार शून्य बढ़ाएंगे तो दो शून्य आएगा, छह शून्य बढ़ाएंगे तो आपके जो है आ, क्या कहते हैं तीन शून्य आएगा। तो मतलब अगर जैसे इसी तरह से हम नौ सौ अगर कर दें तो इसका मान तीस हो जाएगा।
इसी तरह से अगर हम नब्बे हजार कर दें, नब्बे हजार कर दें तो इसका मान तीन सौ हो जाएगा। मतलब ये मत समझिएगा कभी भी एक शून्य से काम चलेगा, दो तीन शून्य से काम चलेगा, पांच शून्य, मतलब सम की संख्या में शून्य होने चाहिए तभी जाके वर्गमूल निकल पाता है। इस प्रश्न का उत्तर मतलब इसकी जगह पे तो हम डायरेक्ट तीस लिख सकते हैं, इसकी जगह पे हम तीस लिख सकते हैं। बात जैसे यहाँ पर इंटीजर के साइड में शून्य को बढ़ाने को है, ऐसे दशमलव के साइड में शून्य को बढ़ा के सोचा जा सकता है। जैसे क्या सोच सकते हैं बताएं, नौ अगर लिखा है तो तीन है, अगर मैं पॉइंट जीरो नाइन लिख दूं, अब जीरो नाइन इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि यहाँ पर दो अंकों पर दशमलव, चार अंकों पर दशमलव, छह अंकों पर दशमलव, इस तरह से देखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर एक अंक पे दशमलव लगा सकते हैं। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पर इसमें दो तीन शून्य बढ़ा दूं तो zero point zero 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 nine अगर मैं कर दूं, मतलब अब इस समय यह चार अंकों पर दशमलव माना जाएगा, यहाँ पर पॉइंट जीरो थ्री माना जाएगा। इसी तरह से अगर देखिए यहाँ की बात किया जाए तो छह अंकों पर दशमलव है तो यहाँ पर पॉइंट जीरो जीरो थ्री माना जाएगा। अब आप समझ गए होंगे ऐसा क्यों, तुरंत ही आधा हो जाता है, यहाँ के हिसाब से तुरंत ही दशमलव जो वर्गमूल में निकलेगा वो आधा हो जाएगा। तो कहने का अर्थ हुआ इसकी जगह पर हम point zero three point three लिखेंगे, जबकि इसकी जगह पर पॉइंट जीरो जीरो थ्री लिखेंगे, पॉइंट जीरो जीरो हम यहाँ पर थ्री लिखेंगे। तो हमारे सामने जो उत्तर होना चाहिए वो तीस दशमलव तीन जीरो तीन। अब आप जोड़ के देख लीजिए, तीस दशमलव तीन जीरो तीन आपके सामने उत्तर में डी ऑप्शन में नजर आ रहा है। यह आपके इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। देखिए इसमें कैलकुलेशन में थोड़ा सा चीजें थी और बात यहाँ पर आपकी सिंसियरिटी की है, क्योंकि ऑप्शंस लगभग उसी टाइप के दिए गए हैं, इसलिए थोड़ा सा भी कंफ्यूजन अपने दिमाग में न रख करके तीस दशमलव तीन जीरो तीन को उत्तर बनाएं। डी ऑप्शन आपके इस प्रश्न का सही उत्तर है जो आप लोग देख पा रहे हैं, और मुझे पूरा भरोसा है कि आप इस बात को भी समझ पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, चौथे के बाद हम पांचवें प्रश्न पर आते हैं श्रृंखला का। पांचवा प्रश्न आपके सामने फिर से रूट का ही है और बहुत आसान से रूट का है, थोड़ा सा दिमाग लगाएं। प्रश्न पूछे गए हैं, जितने भी प्रश्न आपके यहाँ पर दे रहे हैं लगभग सबके सब पूछे गए हैं, तो आप सभी प्रश्नों पर ही अपना कमांड बना सकते हैं। जैसे मैं आप देखते जाएं, इंड से करते जाइए, इसका वर्गमूल करेंगे सात होगा, स्पष्ट है। सात को अगर उनतीस में जोड़ देंगे तो कुल मिला के छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस का वर्गमूल भाई छह होगा, छह को उन्नीस में जोड़ेंगे तो पच्चीस होगा, पच्चीस का वर्गमूल अगर हम करेंगे तो पांच होगा, पांच को ग्यारह में जोड़ेंगे तो सोलह होगा, सोलह का वर्गमूल करेंगे तो चार होगा, चार को पांच में जोड़ेंगे तो नौ होगा और नौ का वर्गमूल करेंगे तो तीन होगा। देखिए ओरल प्रश्न आप सॉल्व कर सकते थे, हम ऐसे देख करके बता रहे थे। इसका सात उनतीस में सात जोड़ा छत्तीस का वर्गमूल छह, उन्नीस छह पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल पांच, ग्यारह पांच सोलह का चार, चार और पांच मिलके नौ, नौ का वर्गमूल तीन। पहला ऑप्शन इस प्रश्न का उत्तर ए, पहला ऑप्शन इस प्रश्न का उत्तर। देख करके आप ऐसे प्रश्नों का उत्तर कर सकते हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, कंफ्यूजन के शिकार मत होए, प्रश्न आपके बड़े आसान हैं, सॉल्व हो जाएंगे। भले ही देखने में बड़े लगते हैं लेकिन करने में इन सब प्रश्नों में आपको कोई समस्या कंफ्यूजन नहीं होगी।
इसी कड़ी में देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे पूछा जाता है, मैं इसको भी कराता हूं, आप लोग ध्यान दीजिएगा कैसे किया जाएगा इस टाइप का प्रश्न, कैसे किया जाएगा मैं आपको बता रहा हूं। यहाँ पर तुलना करने पर आधारित प्रश्न है, थोड़ा बढ़िया प्रश्न है, आप देखेंगे तो आपसे इसने कहा है कि ए का मान हमको ज्ञात करना है। ए का मान हम तब ज्ञात कर पाएंगे जब हम ए को कंपेयर करेंगे रूट सेवन के साथ, मतलब इसको प्रॉपरली हम जो मेरे पास यह पैटर्न है इसमें देख रहे हैं ऊपर नीचे दोनों तरफ रूट का सिस्टम है और इधर हम देख पा रहे हैं केवल अंश का भाग है, नीचे हर में एक दिया गया है। तो इसको भी रेशनलाइज करके हम लोग नीचे भी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, नंबर रैशनल बनाने की कोशिश करेंगे, परिमेय संख्या बनाने करने की कोशिश करेंगे। ऐसी हर दशाओं में जो यह मान दिया जाता है जिधर दोनों तरफ इरेशनल नंबर होते हैं, मुझे हर में हर का रेशनलाइजेशन मतलब परिमेयीकरण करना होता है। परिमेयीकरण करने के लिए जो ऊपर दिया है उसको एज it is लिखिए, नीचे वाला जो भी दिया है उसका कॉन्जुगेट करिए, मतलब व्युत्क्रम करिए। व्युत्क्रम करना मतलब साइन को बदल देना, बीच का जो साइन होता है उसको बदल देना, प्लस है तो माइनस बना के ऊपर नीचे मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए। इसका मतलब root seven minus two, root seven plus two जो लिखा है रूट सेवन माइनस टू बन जाएगा और ऊपर भी गुणा होगा नीचे भी गुणा होगा। भाई जब ऊपर गुणा होगा जहां पे root seven minus two already है और एक रूट सेवन माइनस टू जाएगा तो होल होल स्क्वायर हो जाएगा। जबकि अगर नीचे की तरफ देखा जाए तो रूट सेवन प्लस टू था, रूट सेवन माइनस टू से एक्स्ट्रा गुणा किया। मैं उस सिस्टम को, उस पैट, उस सेट को या उस स्टेप को मैं छोड़ दे रहा हूं, मैं आपको समझा रहा हूं, आप लोग मेरी बात से सहमत होंगे। क्या किया मैंने, रूट सेवन माइनस टू से जब मैंने ऊपर गुणा किया तो ऊपर होल स्क्वायर बना देगा, नीचे करेंगे तो a plus b minus a plus b into a minus b का पैटर्न बन जाएगा। आप चाहते तो मैं लिखकर दिखा सकता हूँ, देखिए ऐसे बनेगा, रूट सेवन माइनस टू था ऑलरेडी, एक रूट सेवन माइनस टू आया, अभी मैं एकदम से समझा दे रहा हूँ। यहाँ पर रूट सेवन प्लस टू है, यहाँ पर रूट सेवन माइनस टू से मैंने मल्टीप्लीकेशन की। देखिए ए दिया था, ए दिया था, आप देख पा रहे हैं। ए जो दूसरा हमने दोनों में ऊपर नीचे किया मल्टीप्लीकेशन, वो कहाँ से आया, इसके जो हर में प्लस की जगह माइनस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। जब आपने मल्टीप्लीकेशन किया, देखिए इन दोनों का गुणा सेम पद है तो होल स्क्वायर होगा। इधर a plus B और a minus B आप देख पा रहे हैं जो कि a square minus b square हो जाता है। A square minus b square मतलब रूट सेवन का होल स्क्वायर, मैं यहीं पे लिख दे रहा हूँ, देखिएगा ध्यान से, माइनस दो का वर्ग। अभी देखिए ऊपर हम करेंगे तो क्या होगा, a minus B का whole square a square plus b square minus two a b, तो ए स्क्वायर मतलब सात का वर्ग रूट सेवन का सात होगा, प्लस चार होगा, माइनस दो दूना चार रूट सेवन होगा, डिवाइडेड बाई यहाँ पर सात में से चार निकलेगा तीन होगा, सात में से चार निकलेगा तीन होगा, बराबर आपके सामने ए रूट सेवन प्लस आपका बी होगा। अब आप देखिए सात चार इसको मैं तेरह लिख सकता हूँ, सात चार मैं इसको तेरह लिख सकता हूँ, बटा आपके सामने तीन है, माइनस फोर रूट सेवन बटा मैं इसको भी तीन कर सकता हूँ। कैसे किया, मेरी बात को समझने की कोशिश करिए। सात चार सॉरी ग्यारह होता है, तेरह नहीं होता भाई, ये गलती देखिए ऐसी छोटी छोटी होती है। मैंने कहा सात चार ग्यारह होता है, सात चार ग्यारह होता है, माइनस चार रूट सेवन है, तो हम इसको चाहते तो ऐसे लिख देते ग्यारह minus four root seven upon three लिखते, या मैं ग्यारह बटा तीन लिख देता, माइनस फोर रूट सेवन बटा तीन लिख देता, बराबर ए रूट सेवन है प्लस आपका बी है। अब आप चेक करिए रूट सेवन के साथ कोफिशिएंट में कौन है, रूट सेवन के साथ कोफिशिएंट में माइनस फोर बाई थ्री है, रूट सेवन के साथ कोफिशिएंट में माइनस फोर बाई थ्री है, यहाँ पर रूट सेवन के साथ कोफिशिएंट में कौन है, ए है, और आपसे ए का ही मान पूछा गया है, इसलिए ए का मान माइनस चार बटा तीन हो जाएगा, जो कि रूट सेवन के साथ कोफिशिएंट के तौर पे दिया गया है, गुणांक के तौर पे दिया गया है। तो आपको करना क्या था, परिमेयीकरण करना था, किसका, हर का। हर का परिमेयीकरण करने के लिए हर का कंजुगेट करना होता है, प्लस साइन है तो माइनस साइन, माइनस है तो प्लस, उसको ऊपर नीचे गुणा करेंगे। ऊपर नीचे गुणा करने में थोड़ा सा अलजेब्रा लगेगा, जैसे यहाँ पर होल स्क्वायर बन रहा है, यहाँ a square minus b square बन रहा है। अब इसको सेपरेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा अलजेब्रिक करने के बाद हम पिछले के साथ तुलना करेंगे जो गिवन है, तुलना करते ही हमको मान यहाँ पर ए का प्राप्त होगा, जो कि माइनस फोर अपान थ्री आपको बी ऑप्शन में यहाँ पर नजर आएगा। पूरी उम्मीद है कि आप इस प्रश्न को भी समझ पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे और अच्छे से इस तरह के प्रश्नों पर कमांड कर पाएंगे, क्योंकि ऐसे प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं, इस तरह के ही प्रश्न आपसे जनरली पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सिस्टमेटिक, बड़ा ही स्टैंडर्ड, उसी तरह का जैसा आपको जरूरत है उसी तरह का प्रश्न आपके सामने फिर से दिया गया है। क्या है समझिए। आपको देखिए जैसे ही इंडिसेस का प्रश्न है, ऐसा कोई प्रश्न दिखे तो उसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। आपके सामने इतना बराबर चौसठ दिया, एक्स का मान पूछा, सीधी सी बात है, तुलना पर आधारित प्रश्न है। मैं कुछ बातें यहाँ पर इंडिसेस की आपके साथ मैं इसी प्रश्न के माध्यम से शेयर करूंगा और बताऊंगा, चीजें आपको समझ में आ जाएगी थोड़ी देर बाद। जैसे कभी भी रूट में दिया है जैसे चौसठ, तो आपको अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया कि इसको हम चौसठ की पावर एक बटा दो कर सकते हैं। अगर एक क्यूब रूट होता तो हम चौसठ की पावर एक बटा तीन कर देते, यहाँ पर फोर्थ रूट होता तो एक बटा चार कर देते। इसी कड़ी में हम चौसठ को यहाँ पर लिख सकते हैं चौसठ की पावर, ऑलरेडी यहाँ पर x minus one है और यहाँ पर क्यूब रूट लिखा है तो इसको मैं x minus one बटा तीन लिख सकता हूँ। अब आप समझ पाए होंगे कैसे लिख सकता हूँ। चौसठ की पावर एक बटा तीन ऐसे होता, एक बटा तीन का गुणा x minus one से करेंगे तो x minus one बटा तीन होगा। इधर ऑलरेडी आपको चौसठ दिख रहा है, इधर ऑलरेडी आपको चौसठ दिख रहा है, मतलब चौसठ की पावर एक दिख रहा है। एक नियम होता है इंडिसेस में ही, अगर हम लोग ए की पावर m लिखें बराबर ए की पावर n लिखें, मतलब अगर आधार समान है तो घातें भी समान हो जाती हैं। तो घातें हमारी यहाँ पर समान होकर x minus, क्योंकि आधार आपको चौसठ और चौसठ नजर आ रहा है, तो x minus one बटा तीन बराबर आपका एक हो जाएगा। इसका पावर इसके पावर के साथ कंपेयर कर दिया जाए, बराबर कर दिया जाए, तो x minus one बराबर अगर तिर्यक गुणा करेंगे तो तीन एक्स बराबर यहाँ पर आपको चार नजर आएगा, जो कि पहले ही ऑप्शन में आपको दिख पा रहा है। X बराबर आपके सामने चार इस प्रश्न का उत्तर होगा। कैसे कैसे किया गया मैंने कहा, ये भी सामने चौसठ दिया था, यहाँ भी चौसठ था, चौसठ की पावर एक बटा तीन, x minus one से गुणा तो x minus one बटा तीन, उधर चौसठ की पावर एक है, कोई संख्या ऐसे है जिसे लिखी गई है तो उसकी पावर एक माना जाता है।
हम बेसिस को समान पा रहे हैं, पावर को तुरंत हम कंपेयर बराबर कर देंगे। पावर को बराबर करते ही एक्स का मान चार नजर आया, जो कि सातवें प्रश्न का पहला ऑप्शन चार इस प्रश्न का सही उत्तर है। चार आप लगा के चलिए, चार सही आंसर माना जाएगा। सात के बाद हम लोग बढ़ेंगे और आठवें नंबर पर आएंगे। आठवां प्रश्न भी देखिए इसी टाइप में है, कंपैरिजन बेस्ड प्रश्न है, बड़ा अच्छा प्रश्न है। आप ऐसे प्रश्नों पर भी अपना कमांड बना सकते हैं। वही इस पैटर्न है, कुछ बातें यहाँ पर इंडिसेस में ऐसी होती है जब बेसिस समान होते हैं, जैसे ए की पावर एम है, ए की ही पावर एन है, तो आप ए की पावर एम प्लस एन कर देते हैं। मतलब आपको पता है, क्या पता है, खंड शिक्षा अधिकारी वाले जानते हैं, बढ़ाया गया है सुपर टेट में अभी हो सकता है मैंने इस बात को ना बताया हो, लेकिन खंड शिक्षा अधिकारी में चीजें आपकी बताई गई हैं कि घातें अगर समान हैं तो आपको पता है, सॉरी बेसिस अगर समान है गुणे की दशा में घातें जुड़ जाती हैं, और अगर आपके पास घातें जो हैं, और सॉरी बेसिस समान है और डिवीजन की दशा में घातें आपकी घट जाती है, ये आपको स्पष्ट है, क्लियर है। यही चीज हम लोग यहाँ पर लेके चलेंगे। और सबसे पहली चीज यहाँ लास्ट में मैंने देखा दो को बेस बनाया गया है, तो मेरा भी प्रयास यही रहेगा सबको दो की बेस में लिखें और लिख पाएंगे, हमें कोई समस्या की बात नहीं। चार को मैं दो की पावर दो लिखता हूँ, चार को मैं दो की पावर दो लिखता हूँ, लेकिन मैं इसको दो की पावर दो एक्स लिखूंगा। बताओ क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्स है और दो का गुणा जब एक्स के साथ होगा तो टू की पावर टू एक्स हो जाएगा। इधर हमारे सामने दो की पावर बत्तीस, सॉरी जो बत्तीस होता है दो की पावर पांच होता है, इसको मैं दो की पावर पांच एक्स लिख सकता हूँ, इसमें भी कोई समस्या की बात नहीं। इधर मैं दो की पावर चार एक्स लिख सकता हूँ, सामने दो की पावर मेरा ग्यारह दिया है। अब देखिए सब में आधार समान दिख रहे हैं, तो घातों को डायरेक्ट हम एक ही आधार पे जोड़ दें, पांच दो सात चार ग्यारह एक्स में कर दूं, बराबर दो की पावर अगर ग्यारह है तो अब फिर से आधार को अगर हम समान पा रहे हैं तो मैं ग्यारह एक्स बराबर मैं ग्यारह कर सकता हूँ, एक्स बराबर मैं एक कर सकता हूँ। तो एक्स का मान एक, पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का भी उत्तर आप सब देख पा रहे होंगे। पहला ऑप्शन इस प्रश्न का उत्तर एक्स का मान एक हो गया। कैसे किया? सबको दो की घात पर कन्वर्ट करने की कोशिश किया, दो के आधार पर, सॉरी सबकी घात को बनाने की कोशिश किया। बाद में मैंने तुलना करी, जो भी हमारा नियम होता है इंडिसेस का, उसके तहत उसके तहत तुलना करके हमने x का मान कितना बना दिया, एक बना दिया। जब हम लोग यहाँ पर कंपेरिजन करके थोड़ा सा कैलकुलेशन किया तो यह बातें आपको स्पष्ट हो पाई, क्लियर हो रहा होगा ये सब प्रश्न धीरे धीरे। नौवें नंबर पर इसी श्रृंखला में हम बढ़ेंगे और नौवां प्रश्न देखिए, ये भी इंडिसेस का ही प्रश्न है, नियम के तहत चलना होगा और जैसा नियम दिया ऐसे प्रश्न जब भी नजर आते हैं तो इनका उत्तर कभी ज्यादातर स्थितियों में एक आता है या तो शून्य आता है, लगभग ऐसी दशा हम एक कहते एक आता है ज्यादातर केसेस में, और मुझे भी ऐसा लग रहा है कुछ ऐसा ही होगा। चलिए देखते हैं क्या होता है इस तरह का प्रश्न जो आपको दिया गया। यहाँ पर आधार आप देख पा रहे हैं सब में बराबर है, बीच में आप सब देख रहे हैं गुणा लगा है, और इधर पावर टू पावर, जैसे कभी अगर हम ऐसे कह दें कि ए की पावर एम की पावर एन है, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं ए की पावर एम इंटू एन होगा। सेम स्थिति यहां पर भी होगी, एक्स की पावर में b plus c b minus c, a plus b a minus b, ऐसे सोचिए a square minus b square, मतलब मैं लिख सकता हूं b square minus c square. अब आप सोचते जाइए ऐसा क्यों कर रहे हैं, जब b plus c b minus c है तो नियम आप जानते हैं अलजेब्रा का कि a minus B और a plus सी, क्या ए प्लस बी क्या होता है, A square minus B square, उसी पैटर्न पे तो जा रहा है। इसी तरह से इधर भी अगर हम चलें तो x की power C square minus A square, इसी तरह से x की power A square minus B square. क्या जरूरत है सोचने की, x की पावर सबको अगर जोड़ेंगे B square minus C square plus C square minus A square plus A square minus B square. अब आप देख पा रहे हैं सब कट रहे हैं आपस में एक दूसरे के साथ, तो x की पावर जीरो बना और किसी की भी पावर जीरो हमेशा क्या होता है, एक होता है। आपको बी ऑप्शन इस प्रश्न का आंसर नजर आएगा। मैंने आपको बताया भी, क्या बताया कि अक्सर इस तरह के प्रश्नों में एक उत्तर आता है और एक अगर ऑप्शन में दिख रहा था तो मेरा पहला इंटेंशन एक की तरफ गया था। इतना समय लगेगा नहीं, थोड़ा एक्सप्लेनेशन की रिक्वायरमेंट है आपको समझाने के लिए, इसलिए मुझे इतना लिखना पड़ रहा है। अदरवाइज ये ओवरऑल दिख पा रहा था कि आपका B square C square minus में, उधर भी सी स्क्वायर पॉजिटिव में और आपके पास ए स्क्वायर नेगेटिव में, उधर ए स्क्वायर पॉजिटिव में बी स्क्वायर नेगेटिव में, तो सबके कट कर जीरो हो जा रहे हैं और किसी भी घात, किसी भी संख्या की घात अगर शून्य है तो मान हमेशा एक आता है। इस प्रश्न का उत्तर बी ऑप्शन जो कि एक है, करेक्ट है। नौ नंबर कंप्लीट है। दसवें नंबर पर हम बढ़ेंगे। दसवां नंबर देखिए, थोड़ा सा जैसे लॉजिकल प्रश्न है। लॉजिकल प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि आपको A star B, A star B दिया है, A plus A B upon A plus B. इधर हमसे थ्री स्टार फला पूछा गया है, तो हम थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करें। हम जैसे ए स्टार बी देख पा रहे हैं, ए स्टार बी बराबर ए बी मतलब गुणा बटा ए प्लस बी। तो अगर हम थोड़ा सा अपनी संख्याओं की बात करें, थ्री स्टार आपके सामने है, क्या बताएं, तीन में से एक निकलेगा दो, तो कहने का मतलब थ्री स्टार टू है। अगर देखा जाए तो थ्री स्टार टू है। जैसा उसने करा है वैसे आपको भी करना पड़ेगा, three into two upon three plus two, तो थ्री टू जा सिक्स होगा अपान फाइव होगा, तो सिक्स अपान फाइव जो कि आपको ऑप्शन में नहीं दिया गया है। तो आप इस तरह के प्रश्न का उत्तर देख पाते हैं, जैसे ऑप्शन में नहीं दिया गया तो जाहिर सी बात है यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने होगा। यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, थ्री स्टार फाइव मतलब three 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 into two upon three plus two, या इस प्रश्न का सही उत्तर होगा थ्री टू जा सिक्स और थ्री टू जा थ्री टू फाइव। यहाँ पर ऑप्शन में ऑप्शन नहीं दिया गया है, लेकिन आप ये मान के चलिए इस प्रश्न का उत्तर इनमें से इसका मतलब कोई नहीं होगा जो कि आपके इस ऑप्शन में नहीं दिया गया। आप एक बार टैली कर सकते हैं, मैच कर सकते हैं। A star B A B upon A plus B है, three star three plus minus one है, तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो तीन में से एक निकलेगा दो होगा, तीन में से एक निकलेगा दो होगा, मतलब यह ए होगा और यह आपका बी होगा। नियम के तहत ए बी करना पड़ेगा, दोनों का गुणा तीन दूना छह हुआ और तीन प्लस दो अगर हम कर देंगे तो पांच होगा, तो छह बटा पांच होना चाहिए था, लेकिन छह बटा पांच इनमें से कोई ऑप्शन आपको नजर नहीं आ रहा है। इस प्रश्न का उत्तर आपका इनमें से कोई नहीं होगा जो कि हमें ऑप्शन में देना चाहिए था। आप समझ पाए होंगे इस प्रश्न की गंभीरता को भी, और हर तरह की स्थिति लेना आवश्यक है। हम लोग सेट में ऐसे ही प्रश्नों का चयन करते हैं जिसमें आपको हर टाइप के कंफ्यूजन की शिकार हो। आयोग के बहुत सारे प्रश्नों में बहुत तरह के क्वेश्चन मार्क्स जनरेट लग जाते हैं, आपको पता है कि कई सारे आंसर आप करने के दौरान विवाद में आ जाते हैं, तो हमारा भी उद्देश्य रहता है कि हम इस तरह के प्रश्नों को भी लेकर के आपकी उस कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश करें। आशा करता हूं कि आपको सेशन भी अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। और जैसी जरूरत है, मैं आपको फिर से आपकी गंभीर आप अपनी गंभीरता के साथ कहता हूं, जैसी आपकी जरूरत है उसी प्रकार का शब्दों का चयन, उसी प्रकार के क्वेश्चन का चयन, उसी प्रकार के टर्म्स को हम लोग लेकर के यहाँ पर इस श्रृंखला को कंटिन्यू कर रहे हैं।
आपका यह सहयोग बना रहे, जिससे कि हम यहाँ पर इस श्रृंखला को और मजबूती के साथ और अच्छे अच्छे टॉपिक्स को लेकर के, और आपके कमेंट भी हम सुझाव में मांगेंगे। अगर आप मुझे कमेंट में बताएंगे हम किस टॉपिक के प्रश्नों को ज़्यादा लें जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है, तो मैं उसी आधार पर ही प्रश्नों को लेने की कोशिश करूंगा। आप सब अधिक से अधिक संख्या में कमेंट करके इस बात को हमें जरूर बताएं कि हमें किस तरह के सब किस तरह के टॉपिक को लेना चाहिए अगले अभ्यास प्रश्न में। हालांकि मैं अपने हिसाब से चयन कर रहा हूँ, आपके सुझाव भी हमारे लिए स्वीकार्य हैं, आपके सुझाव भी महत्वपूर्ण हैं। मिलते हैं अगले सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.